नमस्कार दोस्तों, मेरे इस YouTube चैनल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। और आज आपको जिस विषय से अवगत कराना चाह रहा हूँ, पहले चरण के लोकसभा में जो चुनाव हो रहे हैं उसके पहले चरण से उस विषय पर लंबी चर्चा हो रही है। काफ़ी विवाद का विषय बना हुआ है कि क्षत्रिय भारतीय जनता पार्टी से नाराज हैं और इसको लेकर जगह-जगह कुछ पंचायतें भी हुई और तमाम बातें कही गई, जिसकी शुरुआत पश्चिम उत्तर प्रदेश से हुई थी और अब जबकि ये, ये मामला अब मध्य उत्तर प्रदेश तक चुनाव आ चुके हैं और धीरे-धीरे पूर्वांचल की ओर बढ़ेंगे, तो इस पर बातचीत अभी बंद नहीं हुई। मगर बीती रात कुछ एक शाम को एक ऐसी घटना उत्तर प्रदेश में हुई है जिसके बाद में क्षत्रिय राजनीति के दृष्टिकोण का एक उस पर जो विवाद चल रहा था उसको लेकर के कुछ नया हो गया है। ये एकदम से राजनीति अब घूमती हुई नजर आएगी, क्योंकि मुलायम सिंह यादव के चुनाव क्षेत्र, जो कभी उन यादव परिवार का जो कि गढ़ है, वहाँ से उनकी पुत्रवधू डिंपल यादव चुनाव लड़ रही हैं। उस चुनाव क्षेत्र में महाराणा प्रताप की प्रतिमा के साथ छेड़छाड़ हुई, उस पर उपद्रव हुआ और यह उपद्रव हुआ समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो akhileshyadav के रोड शो के बाद। और इस मामले में करीब 90 लोगों के खिलाफ मुकदमे दर्ज कराए गए हैं। मैनपुरी में पुलिस, पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है जो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता हैं। वास्तविकता में पृष्ठभूमि यह है कि कल मैनपुरी में डिंपल यादव के समर्थन में akhileshyadav एक बड़ा रोड शो कर रहे थे और इस रोड शो के बाद रात के जब करीब शाम से शाम ढल चुकी थी, अंधेरा होने वाला था, उस समय करहल चौराहे पर लगी महाराणा प्रताप की प्रतिमा पर समाजवादी पार्टी के कुछ कार्यकर्ता चढ़ गए। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के विरोध में नारे लगाए और इस प्रतिमा से छेड़छाड़ की, तोड़ने की कोशिश की। बाद में स्थानीय लोगों के विरोध के बाद में और कुछ इसमें मारपीट भी हुई और पुलिस के दखल के बाद यहाँ पर लोग गए और नतीजा ये हुआ कि ये मामला पूरे जिले में बहुत ज्यादा गर्म हो गया। इसके बाद में पुलिस ने रविवार की सुबह इस मामले में मुकदमे दर्ज करे, गंभीर धाराओं में मुकदमे दर्ज हैं और जिसके बाद में अब कहा जा रहा है कि कड़ी कार्रवाई उन लोगों पर होगी जो महाराणा प्रताप की प्रतिमा के साथ छेड़छाड़ करने का प्रयास कर रहे थे। बैकग्राउंड के बारे में बता दें कि जब जयवीर सिंह ठाकुर, जो कि उत्तर प्रदेश सरकार में संस्कृति और पर्यटन के मंत्री हैं, उनको चुनाव लड़ाने का ऐलान भारतीय जनता पार्टी ने किया कि वे मैनपुरी से डिंपल यादव के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे, उस समय समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव रामगोपाल यादव ने एक बात कही कि उन्होंने क्या किया है मैनपुरी के लिए, उन्होंने तो बस महाराणा प्रताप की एक प्रतिमा लगवा दी है और वो महाराणा प्रताप की प्रतिमा इसलिए लगाई है क्योंकि वो इनके सजातीय थे और इस केवल क्षेत्रवाद को, जातिवाद को बढ़ावा देने के लिए महाराणा प्रताप की प्रतिमा मैनपुरी में लगा दी गई और ये विवाद वहीं से शुरू हुआ इस प्रतिमा को लेकर के। दूसरी ओर जयवीर सिंह ठाकुर का कहना है कि ये मामला ऐसा नहीं है। उन्होंने बतौर संस्कृति मंत्री रहते हुए संस्कृति विभाग की ओर से मैनपुरी के अलग-अलग चौराहों पर अलग-अलग समुदाय जातियों से जुड़े हुए महापुरुषों की प्रतिमाएं लगाई हैं, जिनकी संख्या लगभग डेढ़ दर्जन है। और बात केवल महाराणा प्रताप की करके इस विवाद को हवा दी जाती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। हमने अनेक नेताओं से जुड़ी हुई प्रतिमाएं लगवाई हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वे इस बात को मानने को तैयार नहीं हैं और उन्होंने करहल चौराहे पर लगी महाराणा प्रताप की प्रतिमा से छेड़छाड़ की। अब इस छेड़छाड़ को लेकर भारतीय जनता पार्टी आक्रामक है। क्षत्रिय प्रतिष्ठा, क्षत्रिय सम्मान को लेकर अब भाजपा मैदान में उतरेगी। जो नैरेटिव अब तक भाजपा के खिलाफ चल रहा था कि वह राजपूतों के खिलाफ है, क्षत्रियों के खिलाफ है, उसने कम टिकट दिए हैं, तो अब भारतीय जनता पार्टी ने तो पहले मैदान में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को सबसे ज्यादा उतारा अलग-अलग जगह प्रचार करने के लिए। उन्होंने अनेक जनसभाएं की और अनेक क्षत्रिय नेताओं को उतारा गया। अब भारतीय जनता पार्टी इस पूरे मुद्दे को सातवें चरण के चुनाव तक ले जाएगी। यहां से नैरेटिव सेट करना शुरू किया जाएगा कि महाराणा प्रताप की प्रतिमा के साथ छेड़छाड़ समाजवादी पार्टी के नेताओं ने की। इससे पहले भी akhileshyadav अनेक बार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर यह आरोप लगाते रहे हैं कि वे अपने सजातीय लोगों को बढ़ावा देते हैं, अधिकारियों को बढ़ावा देते हैं और इस नैरेटिव में अब ये महाराणा प्रताप की प्रतिमा पर हुआ हमला एक बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू बनकर निकलेगा भारतीय जनता पार्टी के लिए। इस पूरे विवाद की शुरुआत जो क्षत्रियों और भारतीय जनता पार्टी के बीच में बनाया गया, इसकी शुरुआत पश्चिम उत्तर प्रदेश से हुई, जहां संगीत सोम और मुजफ्फरनगर से भाजपा के वर्तमान सांसद और प्रत्याशी अनिल बाल्यान के बीच जो दिक्कत थी, संजीव बालियान, माफ कीजिएगा, संजीव बालियान के बीच जो आपसी टसल थी, उस टसल में जातिवाद को एक मुद्दा बनाया गया। संजीव बालियान के के गुट के लोगों का यह आरोप है कि संगीत सोम के लोगों ने इस बात को ज़्यादा हवा दी कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में क्षत्रियों को टिकट नहीं दिए गए, क्षत्रियों के साथ में भारतीय जनता पार्टी ने पक्षपात किया, जिसका नतीजा हुआ कि अनेक स्थानों पर पश्चिम उत्तर प्रदेश में कुछ पंचायतें हुई जिनमें क्षत्रिय, जो छत्तीस बिरादरी कही जाती है क्षत्रियों की, उन सबको आमंत्रित किया गया और भारतीय जनता पार्टी का विरोध करने का फैसला किया गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ वैसे तो वे महंत हैं और उनकी कोई जाति नहीं है, फिर भी एक नैरेटिव में उनको क्षत्रिय समाज का अगुआ माना जाता है, तो उन्होंने जाकर संगीत सोम के साथ वहां सभा की और लोगों को समझाने का प्रयास किया। फिर भी अभी तक ये चीज बनी हुई है कि कहीं ना कहीं राजपूतों के मन में ये बात डाली जा रही है कि भारतीय जनता पार्टी उनके समर्थन में नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की ओर से लगातार कहा जा रहा है कि ऐसा नहीं है, हमने लगभग एक दर्जन टिकट राजपूतों को दिए हैं और हम सर्व समाज की पार्टी हैं और हमेशा से क्षत्रियों का सम्मान किया जाता रहा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह क्षत्रिय हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ क्षत्रिय हैं, ऐसे अनेक बड़े नेता क्षत्रिय हैं। और ये पूरी लड़ाई अब तक भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ चल रही थी, मगर मैनपुरी में कल रात जो कुछ हुआ उसके बाद से इस लड़ाई में अब बदलाव देखने को मिलेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी अब रॉबर्ट्सगंज, जो उत्तर प्रदेश की सबसे आखिरी लोकसभा क्षेत्र है, वहां तक के चुनाव में इस बात को लेकर जाएगी कि समाजवादी पार्टी के लोगों ने महाराणा प्रताप को अपमानित करने का प्रयास किया, यानी कि पूरे के पूरी राजपूत समाज को अपमानित करने का प्रयास किया। और जिस तरह से मैं अभी सुबह से देख रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के नेता इस मामले में खासे सक्रिय हैं और तत्काल एफआईआर भी हुई है और अभी कुछ गिरफ्तारियां भी होंगी इस मामले में, और ये पूरा मुद्दा बड़े रूप में जाएगा और समाजवादी पार्टी के लिए अब ये मुश्किल हो जाएगा इस बारे में अपना पक्ष रखना कि आखिर महाराणा प्रताप की प्रतिमा से उनको क्या दिक्कत थी कि समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने उस पर हमला बोला और उसको क्षतिग्रस्त करने का प्रयास किया, वहां पर नारेबाजी की। और जो समाजवादी पार्टी अब तक क्षत्रियों और राजपूतों की बात रख रही थी और कह रही थी कि भारतीय जनता पार्टी से उनका विरोध है इसलिए उनको वोट दिया जाए, अब सपा और akhileshyadav किस तरह से राजपूतों के बीच जाएंगे और ये बात दोहराएंगे कि उनको वोट दिया जाए, क्योंकि अब भारतीय जनता पार्टी के लिए ये नैरेटिव है, ये बहुत बड़ा नैरेटिव है कि नहीं देखिए कौन अपमानित करता है, क्योंकि महाराणा प्रताप क्षत्रियों के प्रेरणा हैं, वो उनको प्रेरणा देते हैं, हमेशा से माना जाता है। और इस मामले में जो, जिस तरह की कार्रवाई हुई है समाजवादी पार्टी की ओर से, उससे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा मौका मिल गया है, जिसका इस्तेमाल न केवल मैनपुरी के चुनाव में होगा बल्कि अब सातवें चरण तक हर जनसभा में मुख्यमंत्री से लेकर प्रधानमंत्री तक इस बात को बोलेंगे कि जो महाराणा प्रताप मुगलों के खिलाफ लड़े, जिन्होंने मोर्चा लिया, समाजवादी पार्टी उनके खिलाफ खड़ी हुई है, उनकी प्रतिमा को क्षतिग्रस्त करना चाहती है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये मुगलों के, मुगलों के समर्थक है और इसी ही, इसी बात को लेकर भारतीय जनता पार्टी इतना प्रचारित करेगी कि धीरे-धीरे जो क्षत्रियों के विरोध का नैरेटिव बीजेपी पर लागू किया जा रहा था वो कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी पर लागू होने लगेगा और जिससे आने वाले समय में समाजवादी पार्टी को नुकसान होने की आशंका है। ये नुकसान कितना होगा इसकी कोई गारंटी तो नहीं ली जा सकती, लेकिन ये तय है कि भाजपा को बैठे बिठाए एक बड़ा मुद्दा मिल गया है। जिस क्षत्रिय समाज की नाराजगी को वो अब तक सह रहे थे, वो सामना कर रहे थे, अब कहीं ना कहीं ये एक मरहम की तरह उनके लिए हुआ है। मैनपुरी की घटना बीजेपी के लिए और समाजवादी पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा झटका है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आगे भी आपसे सहयोग की उम्मीद करूंगा। मेरे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिए, मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।